अज आओ असी येरुशलम दी वड्याई नू पूरी दुनिया विचे चमकाव इस उब्देश लेक नाल परमिश्व दे वचन नू सांजा करिए सारे लोग को चदो असी स्वर्ग जावांगे असी परमिश्व ना मिलांगे है ना परमिश्व जिनना नू असी स्वर्ग विच मिलांगे उना सरफ पिता परमिश्व हन बल्कि पक्के तोरते माता परमिशुर्वी हन कि असी एलिया, एलिशा, मलिकी सिदक, अबराहम, नुहू, याकूब, अते इसहाक, अते विश्वास दे सारे पुर्ख्यानाल भी नहीं मिलांगे हालाकी साड़ा दुष्ट वेरी शेतान दुनिया नुँ चूठी सिख्या दिन्दे होई कैन्दा है सुर्ग विच सिरफ पिता परमिशुर है एन अहलाता लई, एहे ये शाया अध्यासाट विच पविकुवानी कीती गई है वेखोता हानेरा तर्तिनों टाकल लवेगा अते उम्मतानु कटा पर यौवा तेरे उत्ते चमकेगा अते ओधा परताप तेरे उत्ते विखाई देवेगा इसलई इस युग विच सियोंदिया सारिया संतानानु उठना चाहिदा है अते यरुश्लम दी जोती नू फर्षदे निचे लुकाउन दी बजाई चाते ते स्तापित करके उसनू चमकाउना चाहिदा है शेतान लई उत्पत अध्याय तेन वचन पंदरा केंदी है अते तेरे ते तीवी विच अते तेरी संतान ते तीवी दी संतान विच मैं वैर पामाँगा इस पविकबानी दी अनुसार जगद अन तक दुष्ट विरोधियां दी मुझोद्गी रहेगी एह विरोद्धी दूष्टी शब्दानाल माता परमिश्व दी सच्याइ ही दी विरोद गाल करनगे आते माता परमिश्व दी मिशन आते कम्मा विच रुखावट पाउन दी कोशिश करनगे पर परकाहिदी पोतिय अध्याई बारा विच इस्तरी दी बची हुई संताना नू यशाया अध्याई बाट दी पवेकबानी द्यानू सार जदो तक माता जी दी वड्याई तर्ती उत्ते ना फैल जावे ओधो तक की यरुश्लम्दियां कंदां ते पहरेदार बनना चाहिदा है आजकल जिवेकी माता परमेश्वर बारे सच्याई पूरी दुनिया विचे फैल रही है फिर बहुत सारे लोग माता परमेश्वर बारे सच्याई नू नकारन दी कोशिश कर दे हन पर बाइबल सानू सिखाउंदी है कि सानू माता परमेश्वर दी मौजूदगी अते इस तात्ते विश्वास करना चाहिदा है कि ओवी सानू बचाउन लई तरती ते आयान उत्पत्दी किताब विच आदम अते हवा दी कहानी सानू सिखाउंदी है कि हवा सारे ज्योंदियां दी माता है पर काईधी पोति अध्या उन्नीवी सानू सिखाउदा है कि लेले दी लाड़ी दी पक्की तरह मौजूद्गी है कि पर काईधी पोति विच्चे पविक्वानी नहीं है कि सारी मनुक जाती लेले दी लाड़ी दुवारा जीवन दा जल प्राप्त कर सकदी है पर शेतान लोका नू ए सब सच्याई जानन तो रोकदा है ओ माता परमिश्वर बारे सच्याई नू टकदा है ता जो लोक उसनू सही तरिके नाल ना देख सकन आज बाइबल दुवारा आओ असी इस सवाल दे जवाब दी पुष्टी करिये कि असी सुवर्ग जानते पिता परमिश्वर अते माता परमिश्वर नू भी देख सकदे हा एक वार जदो असी सवाल नू हलकार लेंदे हा फिर सारे चूटे चर्चा अते सचे चर्चा विचकार पूरी तरह फर्क करना एक सधारनगाल है ए नहीं नहीं पर असी इस सवाल दा जवाब भी पास सकदे हा कि असी सचे चर्च विच्छा जो स्वर्ग विच्च साड़ी अगवाई करदा है आवासी उत्पत अध्या एक वचन चब भी होते का नजर पाईए तब परमिशोर ने आख्या कि असी आद्मीनू अपने सरूप होते और अपने वर्गा बनाईए अते ओ समुन्दर दियां मचिया होते अते आकाय दियां पंचिया होते अते ओड़ंगरा होते सगो सारी तर्ती होते अते तर्ती पुर सारी किसरन वाले होते राज करन परमिश्वने मनुक जाती नू पूरे ब्रामांड विच सारे प्राणिया दी स्रिष्टी कीती जदो परमिश्वने मनुक नू बनाया तद परमिश्वने केहा ताँ परमिश्व ने आख्या कि असी आदमी नू अपने सरूप उत्ते और अपने वर्गा बनाईए क्योंकि परमिश्व ने कहा असी फिर परमिश्वर कदी वी इक नहीं हो सकते क्योंकि परमिश्वन ने केहा, असी मनुक नू बनाईये, तद पूरी मनुक जाती नू बनाया गया, उन्हानू जीवन्दा सा दित्ता गया, अते उन्हानू तर्ती उत्ते, जे उन्दे प्राणिया दे रूप विच रहन दी इजाज़ा दित्ती गई। परमिश्वन दे सरूप उत्ते उन्हानू उत्त्त किता, नर नारी उसने उन्हानू उत्त्त किता। परमेश्वर जिन्ना नू असी दे रूप विच दर्शाय गया है अपने सरूप दे मनुकुनू बनाया अते नर अते नारी परगट होई की ए स्पष्ट नहीं है की नर सरूप दे एक परमेश्वर अते नारी सरूप दे एक परमेश्वर दी मौजूदगी है सारी मनुक जाती आम तोरते नर सरूपदे परमिशन नू पिता परमिशर बलाउंदी है पर नारी सरूपदी परमिशर बारे कही है था कोई वी उन्ना नू नाही लबदा है अते नाही बलाउंदा है फिर कि इस दा मतलब ए है कि नारी सरूपदा कोई परमिश्व नहीं है ओ पक्के तरिके नल मौजूदगी छे जिवे यसी नारी सरूपदे परमिश्व नू पिता कहन दे हा फिर सानू नारी सरूपदे परमिश्व नू की कहना चाहिदा है जो सडे सार्यां विच जीवन्दा सा दिन्दे हन सनु उन्नानु माता पर्मिश्वर कहना चाहिदा है मनुक जाती दे तर्तियुते मौजूदगी विच आउन तो पहला ही पिता पर्मिश्वर अते माता पर्मिश्वर स्वर्ग विच हन पाइबल केंदी है कि स्वर्ग विच मौजूद परमिश्व निकेहा असी मनुकनू अपने सरूपदे अनुसर बनाई है अते तर्तियुते नर अते नारी बनाए गए इसले किसे दिन सनू स्वर्ग विच वापस जाना चाहिदा है कौन सिखाऊँदा है कि स्वर्ग विच कोई माता परमिश्व नहीं है एक इस दि सिख्या है उत्पत अध्याय तेन वचन पंदरा विच परमिश्व ने शेतान नुस पश्टूप नल केहा अते तेरे ते तीवी विच अते तेरी संतान ते तीवी दी संतान विच मैं वैर पामाँगा। दूसरे शब्दा विच शेतान हमेशा माताजी दे कम अते एतो तक की माताजी दी मौझूदगी नू हटाऊन दी कोशिश करेगा। शेतान दी तर्तियु ते सब्तो वड़ी रुकावट, सारे लोकानू माताजी दे वड़े प्यार अते बलीदानू महसुस करन तो रोकना है। ओ माताजी दी मौझोदगी नू न कारण ले एक वड़ी कोशिश करदा है ताजो लोक स्वर्ग विच ना जा सकन जिते माताजी हन। कि इस दा मतलब ए नहीं है कि सानू पूरी दुनिया नू माताजी दी मौझोदगी बारे दसना चाहिदा है। जो दुष्टतादा पालन नहीं करदी पसरफ तार्मिक्ता विच रेंदी है। परमेश्वर यरुश्लम नू स्थापित करण गे ताजो तर्ती उत्ते सारे देश उसनू पहचान सकन। ओ परमेश्वदिया सारिया संताना नू सियोन विचे कठा करण गे जिते अंतम सच्याई है। अते उनानू यरुश्लम नी तरसंद मान देनगे ताजो ओसियोन विचे यरुश्लम दिनाल खुशी सांजी कर सकन। इसलई एहे परकाइदी पोती अध्याई बाईवचन स्तारा विचे लिक्या गया है। कि अंतम दिना विचे ना सरफ पिता परमिश्वर बलकि माता परमिश्वर भी परगट होणगे। अते ओ कहनगे आओ जो तेहाया होवे ओ आवे। पिता परमिश्वर हन अते माता परमिश्वर हन। सारी मनुक जाती नू एहे दसन ले। परमेशों ने तरतीनू स्वर्ग दे प्रतिबिम अते परचावादे रूप विच बनाया जो असलियत है बाइबल इसते जोर दिंदी रेंदी है पर लोग इसनू मैसूस करन विच नाकाम रेंदे है जदो शेतान पिन पिन तोके बाज गलाना लोकानू तोका दिन्दा है अते चूटे सबूत पेश करदा है तद लोग चूट तो डगमगाउं दे हैं अते मुक्ती तो फिर जान दे हैं जिसनू उनने वड़ी मुश्किनल प्राप्त किता सी ए बहुत दुख दी गल है कि अजया कुझ है जिस दि तुसी तर्तियों त्यास कर दे हो सिर्फ करोना वाइरस करके हुन तक 11 लग तो ज़्यादा लोकान दी मौत हो गई है तो आनू इस दे बारे साफ़दानी नल सोचंदी लोड है कि कोई अजयी जगा है जिते माता जी नहीं है स्वर्ग दा राज हो सकदा है जिवें बाइबल कहन दी है परमेश्व दे वचन विच्चो ना ही कुझ जोडो अते ना ही कुझ कटाओ इसले ही सानू स्वर्ग जाना चाहिदा है जिते पिता जी दे नाल नाल इंकार कर दे हैं सानू उन्ना माहन से ख्यामा विच कदी कुझ नहीं जोडना जा कटाओना चाहिदा जो परमेश्व दे सानू बाइबल दे दुवारा दिती हैं मनुक दे मास अते हडियां दे स्रिष्टी तो पहला ही पिता अते माता जी ने आत्मिक दुनिया विच के हासी असी मनुकुनू बनाईए परमेश्व दे से यकिनी शब्द दे बावजूद कि इसदा कोई मतलब बंदा है कि माता परमेश्व दी मौजूद्गी नहीं है अज तर्तियुते अंगिनत तरमन पर जिते माता परमेश्व दी मौजूद्गी उते कोई विश्वास नहीं है उते कोई सच्चियाई नहीं है असी कह सक्दे हां कि सुर्ग दर आज उननू नहीं दिता जावेगा असी मत्यद्याय तेरा वचन दास्दियां से क्यामा द्वारा इस मामले दी पुष्टी कर सक्दे हां ताचेलिया ने नेड़े आन के उननू के हा तू उनना अल द्रिष्टांता विचे क्यों गल्ला करदा है उसने उननू उत्तर दिता कि सुर्ग दे राय दे पेता दी समझ तुहाननू दित्ती गई पर उनननू नहीं दित्ती गई है क्योंकि जिदे कोल है उननू दित्ता जावेगा अते ओदा वादा होवेगा पर जिदे को नहीं है उस तो जो कुछ ओदे कोल है सो भी लेले आ जावेगा मैं इसलिए उनना द्रिष्टांता विच गल्ला करदा क्यों वेकदे हुए की नहीं वेकदे अते सुन्दे हुए की नहीं सुन्दे अते नहीं समझदे आओ असी वच्चन चौदा नाल जारी रही है उन्हा उते ये शायद ए अगमबाग पूरा होया कि तुसी कन्ना नाल सुनोंगे पर मुलो ना समझोंगे अते वेकदे वेकँंगे पर मुलो बुज़ोंगे ना क्यों जो इस परजादा मन मोटा हो गया है अते ओ कन्ना नाल उच्चा सुन्दे हन एननानेफ आपनी आखा मीट लईया हन मते ओ अखानाल वेकण अते अते कन्ना नाल सुनन अते मानना समझण अते मोडाऊन अते मैं इनानू चंगा करा पर तान तो अडियाकियां जो वेकदियां अते तो अडियकान जो ओ सुन दे हन वचन स्तारा क्योंकि मैं तो अनू साथ आगदा कि बतेरे नभी अते तर्मी लोच देसन पई जो कुछ तुसी वेकदे हो सो वेकद पर नावेक्या अते जो कुछ तुसी जान दे हो सो सुनन पर ना सुनेया जेका रसूल यहुनना आजेते हुन्दा अते असली यरुश्लमनू देखदा तद ओ किनना खुश हुन्दा जदो दाउद परमिश्वदे संदूकनू दाउद पुर्विच लियाया यहुनना भी उससे तरह नहीं करेगा अज बहुत सारे लोग बाइबल पढ़न दावा कर दे हां पर ओ अपनी अखानाल नहीं देख सकते कि माता परमिश्वदी बिलकुल मौझूदगी है पर तो हड़े अते मेरे बारे की कि असी देख सकते हां किसने सानू उन्हान वेकंदी इजाज़द दिती येशुने के हां कोई मेरे को ला नहीं सगदा जे पिता जिने मेनु कल्या उन्हा ना खिचे बस इस गाल लई कि सानू सुर्गे माता जी को लाउन दा आशिरवाद मिला है असी किन्ने तानवादी हां जदो असी सुर्ग विच जाईए फिर असी अंतच जानांगे कि सानू इन्नी महान अते शांदार आशिशा मिली हां आउ असी ओस समा ओन तक तोड़ा होर सेहन करिए इस दिले सानू तीरजदी लोड है क्योंकि करोना वाइरस महामारी हुन लगबग दस महीने तो जारी है तद जो लोग परमिशर उत्ते विश्वास नहीं कर दे ओक कहन दे हन मैं निराशा जनक महसूस कर दा मेरा जीवन हुन होर मज़ेदार नहीं रहा कुछ लोग कहन दे हन हो सकदा है कि अंत नियादा दिन जिस्दे बारे बहुत सरे चर्च गाल कर दे हन असल विच आ रहा है लोग कई अलगलग टिपणिया दे रहे हन ए अजयाँ चीजा हन जो दुनिया पर विच रहन वाले लोग कह रहे हन हलाकि साड़े बारे की की साड़ा पविख असल विच एक शांदर दुनिया नहीं है जिस दी आस करन दे योग हां सानु इस्ते विश्वास कराऊन ले सुर्गे पिता अते सुर्गे माता जीनु अज एक वार दुबारा सी तानवा दिन दे हां इस तर्तिवते कई दृष्टानता दौरा परमेशों ने कई वार सानु सिखाया कि साड़े कोल माता परमेशों है हलाकि संसार इसनु महसूस नहीं करदा ओ इस ते त्यान देन अते इसनु महसूस करन विच असफल रहन दे हां आव असी परकाइदी पोतिया दिया चार उतेक नजर पाके देखिये कि परमेशों सानु किस तरह दा संके दिन दे हन परकाइदी पोतिया दिया चार उते चंदास ताँ चवी बजुर्ग ओदे अग्ये जेड़ा सिंगासन उते बिराजमाने डिग पैन गे अते उनु जेड़ा जुगो जुग जेउंदा है मत्हा टेकन गे अते ए आखदया अपने मुकट सिंगासन दे अग्ये सुटन गे हे साड़े प्रभू अते साड़े परमेश्वर तुमहिमा मान अते समर्ता लेन दे जोग है तेह जो सारी वस्ता रचिया अते ओ किस दी इच्छया नाल तेरी इच्छया नल होया अते रचिया गई है तद सानू सोचना चाहिदा है अहा सुर्ग विच्छ साड़े कोल पिता परमेश्वर है पिर जद्वसी और तानू देख दे है तद सानू किस दी बारे सोचना चाहिदा है अहा स्वर्ग विच साध्य कोल माता परमेश्वर वी है परमेश्वर ने सारी मनुक जाती नू नारजा नारीदे रूप विच बनाया ताजु असे स्रिष्टी विच परमेश्वर देच्यानू असानी नाल समसके अते इस मैत पुण गालनू कदे ना पुलिये परमेश्वर ने हर एक तरहां दे पराणी बनाया अवसी अकाश विच पंचियां दे बारे सोची है कि सरफ पापा पंची है नहीं माता पंची वी है समुदर विच मच्चियां बारे की परमेश्वर ने पापा मच्ची अते माता मच्ची बनाया परमेशों ने उन्ना नू इस तरह नाल क्यों बनाया? मैदान विच पजन वाले सोने हीरना विच पापा हीरन अते माता हीरन हुन दिये परमेशों ने उन्ना नू जहा क्यों बनाया? एक जैबरा दे कुल विउस दे पापा जैबरा अते माता जैबरा है परमेश्व ने उन्ना नू इस तरह क्यों बणाया बाइबल केंदी है सारिया चीजा परमेश्व दी इच्चया नाल बणिया सी ए सरफ जानवरां दी दुनिया ही नहीं है पोध्यां दी दुनिया नू देखो फुला विच उन्ना दे पापा फुल अते माता फुल भी है रुखा विच वी उन्ना दे पापा रुख अते माता रुख है मनुखानू भी उन्ना दिया मावा दुवारा जीवन दित्ता जान्दा है ए सच्मुच बहुत डुंगा है मावा तु बिना कि ए दसना संभव हैं कि अगली पिडी मौजूद होवीगी किरपा करके उस वचनते विचार करो कि सारिया चीजा परमिशो दी इच्छेया तो बनाईया गईया सी परमिशो ने सारिया चीजा नू जया क्यों बनाया परमिशो सारी मनुक जाती नू हर दिन सिखाऊं दे हन तो आडे कोल माता परमिशो रहे फुल वी सानू कहन दे हन तो आडे कोल माता परमिशो रहे घरगोश वी सानू कहन दे हन तो आडे कोल माता परमिशो रहे हीरन वी सानु दाजदे हैं तो आड़े कोल माता परमिश्वर है अकाश वीच कलहंस वी सानु दाजदे हैं तो आड़े कोल माता परमिश्वर है ओ सारकुझ जो असी देख दे हैं समुंदर वीच मचियां, अकाश वीच पंची, मेदान वीच दोड़दे पशु उनना द्वारा परमिश्व साननू ए जानन दिन्दे हन कि साड़े कोल माता परमिश्वर है परमिश्वर ने अपने इच्छेया नाल इस तर्तीनू बणाया अते सारे लोकानू अपनी इच्छेया परगट कर लई पिता अते माता हून दी इजाज़त दित्ती अते इस पर नाली दुवारा जिस विच परमिश्वदी इच्छया धर्ज है सारे जियोंदे प्राणी अपनिया मामा तो जीवन प्राप्त कर दे हान ओक्चन गो एंकम ट्रेनिंग संस्थान विच परवेश दुवारतों फाटक तक सड़क दे दोनों पासे कई गिंको रुखान हुन ओह सुन्दरता विच पीले होय होनगे हलकी उन्ना विचों कुझ ही फल पैदा कर दे हान उन्ना विचों कई पापा रुखान अते उन्ना विचों सिरफ कुझ ही माता रुखान अते इसरफ माता रुख फल पैदा कर देयां एहे असल विच हैरानी जनक है परमिशों ने ओना नू उस तरह बनाया जेकर तुसी एक गिन को रुख नू पुछो तेनू किसने जनम दिता? ओ कहेगा मेरी माने तुसी एक कलहंस तो पुछो परमिशों ने कुदरत नू आत्मिक दुनिया दी एक पाठ किताबां दे रूप विच बनाया तो जो असी इसनू अपनी आखानाल देख सकी परमिशों ने अजहा क्यों की ता? आउ असी रोमिया दिया एक वचन वी पढ़िये क्योंकि जगदे उत्पन होन तो ओदा अंडिठ सुभाव अर्तात ओदी अनादी समर्था अते इशुर्ताई ओदी रचना तो चंगी तना देश पैंदी है इस करके उना दिले कोई उजर नहीं यह लिख्या है कि परमिशों दा अंडिठ सुभाव अर्तात ओदी अनादी समर्था अते इशुर्ताई ओदी रचना तो चंगी तना देश पैंदी है इस करके उना दिले कोई उजर नहीं जदो असी देख देहां की बनाया गया है फिर असी परमिशों दी इशुर्ताई नू महसूस कर सक देहां अते नाल ही नार अते नारी सरूप दे परमिशों नू देख सक देयां इसलए अंतम दंते एबाना स्विकार नहीं किता जावेगा की मैं माता परमिशों ते विश्वास नहीं कर सक या क्योंकि मैं नहीं जान दा सी की खुद्रत विचस सारियां चीजां अपनी मौजूद्गी द्वारा माता परमिशों दी मौजूद्गी दी साखी नहीं दे रही हैं एह सब सबु देखन तो बात सनू एह पहचानन विचस समर्थी होना चाहिदा है की कौन सिखांदा है कोई पगवान नहीं है बाइबल कई वार इस गल्दवर्नन कर दी है अते सानू एहसास कराउं दी है परमिश्व ने सवर्गविच जो कुझ भी है इस तर्तियुते उस दा परचामा बनाया जेकर इस तर्तियुते सब कुझ इक परचामा है फिस सवर्ग विचनियाँ चीजां की हन अवसी ब्रानिय अध्याई आट्टू तेक नजर पाईए अध्याई आट्टू वचन पांज जेडे सुर्गी वस्तान दे नमुने अते परचामे दी सेवा कर दे हैं फिर कि इस दा मतलब ए नहीं है कि स्वर्गविच जो है वो असलियत है इस दा मतलब है कि इस दर्टू ते जो कुछ है वो एक परचामा है अते सरव एक परचामा है जो दिखाऊंदा है कि स्वर्गविच की है है ना फिर कि इस दर्टू ते वो बनाया जा सकदा है जो स्वर्गविच नहीं है नहीं फिर जिवे स्वर्ग विच पिता हन उससे तरह इस तर्थी उत्ते वी उन्ना दे पर्चामे दे रूप विच पिता होने चाहिए हन। फिर जिवे स्वर्ग विच पिता होने चाहिए हन। क्योंकि साढ़े कोल स्वर्ग विच साढ़े पिता हन। इसलाई इस तर्थी उत्ते वी अजये लोग हन। जो एक पिता दी पुमिका निपाउंदे हन। कि असलियत तो बिणा एक मॉडल हो सक्दा है। एह असंभव है। परमिशों ने मती अध्याय छेदे द्वारा सानू पक्के तोड़ते ए जानन दिता है। कि आत्मिक दुनिया विच साढ़े कोल पिता परमिशोर हन। फिर क्योंकि पिता शब्द दा उप्योग परिवर विच कीता जान्दा है। फिर सानु स्वर्ग विच जो है, अते तर्ति उत्ते जो है, इस दितुलना करके परिवर बारे अध्यन करना चाहिदा है। बिना किसे शक्दे, पिता शब्द दा मतलब है कि एक आदमी जिस दे कोल संतान है। आवसी दूजा कुरंतियों अध्याचे वचन स्ताराओ तेक नजर पाईए। अते परिवार अते संसारिक परिवार, असलियत अते परचामे विच्च कारदे संबंधे बारे त्यानना सोचिए। जिवें साडे कोल एक मनुखी पिता है, उससे तरह साडे कोल आत्मिक पिता है। अते जिस तरह आत्मिक संताना हैं, उससे तरह मनुखी संताना भी हैं। मनुखी मामा बारे की, की उन्हादी मजूदगी हुन्दी है जा नहीं, उन्हादी मजूदगी हुन्दी है। इसलिए उत्पता द्या एक विच असी देख देहां कि परमेश्वाने मनुक दी स्रिष्टी एक केंदे होए किती असी मनुकुनों अपने सरू विच बनाईए अते नार अते नारी नू बनाया गया है ना जेकर माताजी दी मौझूदगी नहीं हुन्दी तद औरतां दी मौझूदगी कदी नहीं हुन्दी साधी स्वर्गे माता जी ने स्वर्ग विच साधीयां आत्मावानू जनम दिता अते उन्ना ने अपने आपनू उदो तक साधीले समर्पित कार दिता है जदो तो असी आत्मिक दुनिया विच स्वर्ग दूत सी परमिश्वर ने तरती उते सारियां मावा नो अपने बच्चेयां दे प्रती खास प्यार रखन दे इजाज़त दिती है ए साड़ी सुर्गे माताई दे प्यार नो समझन विच साड़ी मदद करदा है सानु परमिश्वर दे इस उदेश नो महसूस करना चाहिदा है है ना गलातियां अध्याय चार वचन चब्भी कहनदा है पर यरुश्वर जो उताँ है वो अजाद है वो साड़ी माता है जिवे साड़ीयां मनुखी मावा है उसे तरह साड़ी आत्मिक मातावी है है ना, गलातियां अध्याए चार वचन छबी विच असी इस प्रक्टावे नू देख दे हां कि यरुशलम जो उताआ है, अते प्रकायदी पोती अध्याए एक की विच यह उना ने एक द्रिश्च देखिया, जिते एक स्वर्गदूत ने कहा, मैं तेनू लाड़ी अर्थात ले ले दी पत्नी विखावांगा, फिर स्वर्गदूत ने उसनू की विखाया, स्वर्गदूत ने उसनू यरुशलम नू स्वर्गतों उत्तर दे होई विखाया, असी मैसूस कर सक्दे हां कि परमिश्व ने इस सच्चे आई नू सरफ स्वर्गे संताना ले एक खास इना किर्पाद रूप विच देन दी किन्नी कोशिश किती है कि हुंदा जेकर स्वर्गदूत ने उसनु सिद्धा एक कैंदे हुए लाड़ी नू विखाया हुंदा मैं तिन्नू लाड़ी अर्थात ले ले दी पत्नी विखावांगा अज कई चूटियां मामा परगट होईयां पुलाविच पाद दियां कियासी सच्चे आईनू लाब ना सकदे स्वर्गदूत ने वाइदा किता मैं तिन्नू लाड़ी अर्थात ले ले दी पत्नी विखावांगा अटे उसनू यरुश्लम विखाई गलातियां दी किताब विच यरुश्लम नू साधी माता क्या गया हैं साध्यकूल पक्के तोर्ते साध्यी सधी पक स्वर्गद अ माता है आजासी असानी नाल सच्चे चर्च अते चूठे चर्चां विचकार इस दे अनूसार फरग कर सक्दे हां कि उना कुल स्वर्गद माता हैं जा नहीं स्वर्गे माता तो बिना कोई वी चर्च सचा चर्च नहीं है उस चर्च वीच कोई जीवन नहीं है जगा जिते पिता परमिश्व रते माता परमिश्व दोन्नों निवास कार दे हैं ओ बाइबल वीच वर्णन किता गया स्वर्ग दा राज है पिर परमिश्वर ने के हाँ उन तुसी यरुश्ट्रम दी मौजूदगी नू परगट कर सकदे हो पिता जी ने ओ सब त्यार किता जो उन्ना दे स्वर्ग जानतो बाद माता जी दी मौजूदगी नू परगट करन विच साडेले जरूरी है उन असी सामरिया आते तर्ती दे बने तिकर जा सकदे हां आते कैस सकदे हां माता परमिश्वर उते विश्वास करो बाइबल विच नभिया दुआरा परमिश्वर ने सानू सामरिया विच आते तर्ती दे बने तिकर मातापरमिश्वधी वड्याई दा, प्रचार करन लेके हा साडे आले दोआले, बहुत सारे लोगान जो हुन तक पूरी तरह परमिश्ववनू नहीं जान दे आव असी उन्हानू पितापरमिश्ववर अते मातापरमिश्वर बारे सही तरीके सिखाईए अते उदो तक बिना अराम किते येरुशलम दी वडियाई दा प्रचार करिए जदो तक संसार विच सार्या लोका द्वारा उना दी प्रशंसा अते वडियाई नहीं हुंदी आव असे इस पत जड मौसम तो ये पवित्रात्मा दा अंदोलन शुरू करिए पिता ते माता सार्या लोका लई पक्के तोर ते द्वार खोलनगे साड़े विचो कुझ चिंतत होके सोच सक्दे हैं लाल समुदर वरगा डूंगा समुदर उन साड़े सामने फैल्या होया है असी समुदर विचो किवे लंग सक्दे हैं अते दूसरे पासे पहुँच सक्दे हैं साड़े कोल एक वी किष्टी जा उपकरन नहीं है हलाकी की परमिशो ने मनुखी कलपना तो परे एक तरीके नाल समुदर नू नहीं वंड़े ता जो इसराइली असानी नाल समुदर विचो निकल सकन परमिशोर एह सब चीजां कर दे हैं परमिशोर अकाश नू वी वंड़न दा शांदार काम करनगे जिवे उनाने लाल समुदर नू वंड़े आसी आओ असी परकाईदी पोती अध्याई बाई वचन स्थारा देखिए आत्मा अते लाड़ी मतलब पिता अते माता आखदी है आओ ओहो दुनिया परविच अपणियां सारियां प्यारियां संताना नू बलाओं दे हन जेड़ा सुन्दा होवे ओ कहे आओ अते जेड़ा तेहाया होवे ओ आवे जेड़ा चाहे अमरित जल मुक्त लवे जदो तक असी पिता अते माता जी को नहीं आओंदे असी ए जीवन्दा जल कदी भी प्राप्त नहीं कर सकदे येशु ने यहुन्दा अद्याई चार वचन चौदा विच इस जीवन्दे जल बारे उत्तर दिता पर जो कोई मेरा दिता होया जल पियेगा सो सदीपक कालते कदे तेहाया ना होवेगा बलकि ओहु जल जो मैं उनु द्याँगा उदे विच जाल देक सोमा बान जावेगा जो अनंत जीवन्दा रहेगा इस दा मतलब ए है कि आत्मा ते लाड़ी सानु आखर का रिकी दिन्दे हन सदीपक जीवन किथे जब उरांदी पोथिया देए 133 द्यानु सार सदीपक जीवन किथे बरसाया जान्दा है सियोन वेच बाइबल से खाउंदी है सियोन वेच मुडो जिते पिता आते माता जी निवास कार देहन आते ओथे जी पारके सदीपक जीवन दा जाल पियो परमेश्वर केंदे हन जो तेहाया होवे ओवावे अते जो कोई चावे अमरित जल मुक्त लवे आज असी परमेश्वर दे वचना नू जिवे ओ हन उससे तरह देख रहे हन पिता अते माता जी उन पूरी दुनिया दे सारे लोका नू जल्दी सियोन वापस आउन लेई बुला रहे है पिता परमेश्वर अते माता परमेश्वर ने सानू आज तोहडे परिवार नू बचाउन लेई पेजिया है इसलेई पिता अते माता जी दिया बहाँ विच आउ असी तोहडे लेई एक सद्दा लिया है किरपा करके परमेश्वर अते बहाँ विच वापस आउ इस तरह है उनू जाके सारे लोका नू परचार करना चाहिए जडो हूनिक मौका हैं तदा हूँ असी औना नू परमेश्वर अते विच वापस आउन दा रा सिखाई मैं तोहनू सारयनू सियोन विचे साडे स्वर्गे मेंबरा तो प्रायश्चित विचे कई आत्मामादी अगवाई करनली बेंती करदा ता जो तुसी सदले स्वर्ग विचे तार्या वांगू चमक सको मेंनू आई दियो प्रदेशनू समाप्त करन दियो तो आड़ा बहुत बहुत दान्वाद